केंद्रे अन्वेशन ब्यूरो, CBI दिली सरकार की 1000 लोफ लोर बसों की खरीद सौते में ब्राष्टाचार के आरोपों की जांच करेगी केंद्रे वित मंत्री निर्मला, सिता रमन आजसे नागलेंट के तीन दिन के दोरे पर रहेंगी कॉविट टिकाकरण 210 करोड का आकड़ा पार कर गया है राष्टिय राजधाने दिली में कल 942 लोगों में करोना संक्रमन की पुष्टी हुई दिली सरकार ने कहा कि कल 1360 संक्रमित स्वस्थ हुए पाकिस्तान के पूर्व मंतरी इमरान खान पर भड़काव भाषन को लेकर आतंक रोधी अधिनियम के अंतरगत मामला दच किया गया है और क्रिकट में हरारी में आज भारत और जिंबावे के 23 और अंतिम एक दिवसीय मैच खेला जाएगा तो यह थी इस घंटे के आकाश्वाणी के FM Rainbow पर आप तक के मुखे समचार बारिश की बूंद में बातों में आदों में नए एक सफर पे चलते हैं ले तुम को कहीं रोजाना जूड़ते युठी कोई दुन नहीं जले हम को कहीं आकाश्वाणी FM Rainbow के अंदर सेहत की रवानी है वेलमानते हैं नवाज जी हेल्थ सेक्टर दोस्तों हमारे देश महिनी बलकी और देशों में भी एक बूमिंग सेक्टर है इन फैक्ट कहा जाता है कि आज के दौर में इंडियन हेल्थ सेक्टर इंडस्ट्री मल्टी बिलियन डॉलर इंडस्ट्री बन चुकी है जिसमें हॉस्पितल्स के इलावा मेडिकल एक्विपमेंट, सप्ला एंशोरेंस भी इंकलोड़े है और इस पैंडमिक में तो हमने देखा भी है कि कितना प्रेशर बड़ा है हॉस्पितल्स पर और किस तरह से हॉस्पितल्स ने अपने efficient management के जरिये इस situation को टैकल किया है और कर भी रहे हैं आज के टाइम में एक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है और करियर के लिए एक बेहद मैं काऊंगी बढ़िया ऑप्शन है बंद हो बात करेंगे आज इसी टॉपिक के बारे में जो है करियर इन होस्पितल मानेजमेंट प्रोग्राम रेंबो हेल्प लाइन में जो है रेंबो दॉपिक का फॉर्स सेग्मेंट और इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है शिरी गौरफ पांडे हूँ इस हेल्थ केर एक्सपर्ट तो चलिए दोस्तों करते हैं उनका स्वागत हेलो सर हेलो कैसे हैं आप मैं बहुत अच्छा हूँ सार हं भी बहुत अच्छे हैं और हम शोर जो आज आज स इनना कौन सा कर्यालिया हो जैंगे तो सार जिसे केसे हुआर बनाएं और सबसे पहले ऑप से जाए हुआ होता क्या है बहुत ही अच्छा सॉवाल है और बहुत ही मैं All India Radio का शुक्रिया अदा करता हूँ इस टॉपिक को चूज करने के लिए क्योंकि बहुत लोगों के मन में ये शंकाये रहती हैं कि एक मैनेजर को देख करके कि वो क्या करते हैं तो ये बहुत ही इंटरस्टिंग और बहुत ही चैलेंजिंग फील्ड है और ये उन लोगों के लिए जिनके अंदर सेवा भाव है मैं ये जह कहना चाहूंगा कि उनके लिए ये बहुत ही जो नर्क और नारायन का रूप देखते हैं उनके लिए बिलकुल ही सही फील्ड है और जो डॉक्टर बनना चाहते हैं या डॉक्टर हेल्फ लाइन में रहना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ऐसे हॉस्पिटल मैनेजर क्योंकि हॉस्पिटल के अंदर बहुत सारे आयाम होते हैं हम इसको मेंली दो भागों में बाटते हैं एक क्लीनिकल सर्विसेज और एक सपोर्ट सर्विसेज क्लीनिकल सर्विसेज को जनरली डॉक्टर्स देखते हैं बट सपोर्ट सर्विसेज जो होती है उसको हॉस्पिटल मैनेजर देखते हैं तो अगर हम बात करें कि hospital से जो उसके statuary requirement हैं, जो कि government कम से कम 30-40 ग की licences की जरुवत होती है, उनको जो है वो hospital manager ही जो है विवस्थित करता है, उनको पुढदान करने में उनकी मदद की जरुवत होती है, और day-to-day hospital के इंदर जितना भी management है, वो सारा एक hospital management में जो एक पारंगत एक expert है जिसने उससे कोई योगिता degree ली हुई है वो करने के लिए इसको दिया जाता है सर आपने बहुत ही ब्रीफ में बहुत ही अच्छी तरह हमें समझा है इन फाक्ट मुझे इस बात बहुत अच्छी लगी आपने कहा कि सेवा भाव जो social service हम सब करना चाहते हो और जिस career में आपको पैसा भी मिल रहा हो साथ में सेवा भाव अगर आपके अंधर है लोगों की से सवाल चल रहे हैं इस flourishing career को लेकर कि कि इस तरह की courses available है क्या skills develop होनी चाहिए किस पे मुझे अपनी skills पे काम करना चाहिए जो भी मन में doubts हैं इस career को लेकर कि मैं इस career में आऊं तो कैसे आऊं इस तरह के मन में जो सवाल अदिलों दिमाग में वो शोर तो जरूर मचा रहे होते तो सवाल पूछ के लिए अपने इस मन में जो दुविदा चल रही है दौर लगाड़ी इसे शान्त कर लेजिए हमारे calling numbers है 011-234-21084 011-234-22346 हमारे toll free number है 1-8-00-1-0-0-2-6 मैं calling numbers फिर से बोल रहे हूं 011-234-2-1-0-8-4 सेकिंड number है 011-234-22346 हमारा whatsapp नमबर है करना चाहते है 9868107070 9868107070 normal message करना चाहते है दिन टाइप rain उसके बाद अपना सवाल लिखी वो पेस topic से जोड़ा इस करें के बार पर अगर आप पूछना चाहते हैं तो वो सवाल लिखी उसके बाद नाम हो जगह के साथ 53010 पर भेज दीजिए अगर आप mail करना चाहते है देन 90 note कीजिए rainbow102.6 fm at the rate gmail.com rainbow102.6 fm at the rate gmail.com तो mail करे, message करे, phone करे, जो दिल में आए वो करे पर participate जरूर कीजिए FM rainbow पर प्रोग्राम चलवा rainbow help line जो की है rainbow दोबह का first segment और मैं हूँ आज आपके साथ प्रयांका वर्मा हमारे साथ studio में मौजूद है गौरव पांडे जी आप healthcare expert है तो गौरव जी गाना लगा दे जी तो चलिए लगा दे हैं दोस्तों ये गाना गूद आफ्टरनून गौरव जी आफ गौरव जी तोस्तों ये वाना खिया जी टो जी आफ्टरनून टी आफ्टरनून आशाओं की सुपान से मन ही मन के खयाल से अर्मानों की कहानिया मेरा मन क्यूं न जाने खिल गया है सूरज की जब किरन पड़ी शब नम पे तब लिखी गई बादल की ये कहानिया मेरा मन क्यूं न जाने खिल गया है लहरा के मैं गाऊंगी लहरों पे मैं नाचूंगी चंदा से मैं पूछूंगी उसकी रोशनी अर्माने काले खिल गया है जहां मिलते हैं धरते और गगन वहां के काशिया नहों जहां होते हैं तारों के नगर वहां मेरा ठिकाना हो हां मिली है सुरों के सरगर चली है चंचल अपाए सामने हो मेरी भी मंजिर बुला रही है फिजाए लहरा के मैं गाऊंगी लहरों पे मैं नाचूंगी चंगा से मैं पूछूंगी उसकी रोशनी जैसे खिलती है कलिया और सुमन वैसे खिलती रहूंगी मैं जैसे चलती है लहरे खुद पखुद जैसे चलती रहूंगी मैं कोई बंधन न कोई सीमा न कोई दीवर हो मेरी राहे मुझे बताए मेरा ही संसार हो लहरा के मैं गाऊंगी लहरों पे मैं नाचूंगी चंदा से मैं पूछूंगी उसकी रोशनी तोम तारा दिरा न दिर की ये धड़कन तोम तारा दिरा न कैसी ये हल चल तोम तारा दिरा न मेरा है सारा जहां आशाओं की सुपान से मन ही मन के खयाल से अर्मानों की कहानिया मेरा मन क्यों न जाने खिर गया है ये हलम तारा दिरा न से मैंconomिल का इड़कन तोम तारा दिरा न दॉद ए ठारा दिरना全 दिरना गुपै। प्रोग्राम की शुरुवाती इस गाने से और यह जो ऑप्टिमिस्टिक ट्राक है ना सीरिसली यह मेरे खास का अपने यंग्स्टर्स जो मेरे दोस्त है उनके लिए लगाया है अगर इस लेरिक्स का अपने ध्यान से सुना है तो समझ गयोंगे वेला आज प्रोग्राम चल र मैनेजमेंट जो है यह दो पार्ट में दिवारिड है एक है क्लिनिकल सर्वेसेज और एक है सपोर्ट सर्वेसेज अगर मैंने सही का तो क्लिनिकल सर्वेसेज जो हैं वो डॉक्टर्स देखते हैं जादा ता जो सर्वेसेज हैं सपोर्ट सर्वेसेज हैं वो डॉन क्लिनिकल है जिसमें आप MBA करके भी आप चाह सकते हैं तो फिर हॉस्टिल की भी कितनी तरह के होते हैं जी बहुत ही जरूरी सवाल है इसमझना हॉस्पिटल को हम लोग मेंली तीन भागों में डिवाइड करते हैं जिनमें की हम कहते हैं कि प्राइमरी केर हॉस्पिटल जहां पर एक डॉ जाती है और कुछ जहांचे हैं कुछ छोटा मोटा ट्रीटमेंट हो जाता है उसके हलावा जो सेकंडरी केर हॉस्पिटल होते हैं वहां पर वो मजोले कि संके 50 से 100 बट के हॉस्पिटल होते हैं जहां पर ऑपरेशन थीटर आइसी वगरा की विवस्था होती है और एक सामान की सिर्ण के बड़ेदे विवस्पिटल की सबड़ी कुछ और कशक्टन तकर नाम से बी जानते हुं आपर एटवांस जितनी CHRIS के लिए और उनकी आपचार के लिए वहां सारी मशीने ओती और करण होते और उससे बड़ी बात है कि वहां पररेश इन दौश्पिशें प्रोटोन थेरेपी जैसी जो है वो सर्विसे रोबोटिक सर्जरी मतला रोबोटिक सर्जरी मीन्स उसको करता तो डॉक्टर ही है लेकिन उसके जो फाइन हैं बहुत सारी जगेर ऐसी होती है जहां तक हाथ को नहीं पुचाया जा सकता जैसे अगर बात करें मुह तो मुह में अगर तंग के पीछे कोई छोटा सा टूमर है तो उसके अंदर एक डॉक्टर का हाथ नहीं जा सकता तो वहां पर रोबोटिक हैंड बहुत ही फाइन पतले-पतले उसके जो हैंडल होते हैं उसके तुरू उसको प्रेसीजन से कंप्यूटर के अंदर इमेज से देख करके व हमें बिलकुल ही प्रेसाइजली पॉइंट में जिसमें पॉइंट में हमें चीरा लगाना हो और अंदर जाना हो तो वहां पर हम डॉक्टर उसको अपने पीछे हाथ से कंट्रोल करता है बट एक रोबोटिक आर्म्स होते हैं जिससे कि उसकी सर्जरी की जाती है तो इंडिय प्राइमरी केर हॉस्टल यानि क्लिनिक्स हुए जी उसमें पांच से दस बेट हो सकते हैं प्राइमरी केर हॉस्पिटल में बट इससे जाता नहीं होते हैं तो यह बेसिकली में अगर कहूं तो प्राइमरी केर हम क्लिनिक्स भी ले सकते हैं चोटे वाले जो क्लिनिक्स होते बट हमारे सरकार का भी इसमें इसमें मौडल बना हुआ है जिसको हम कहते हैं प्राइमरी हेल्ट सेंटर प्रेशी जो कि गाओं के लेवल पर समुदाइक लेवल पर होते हैं और वहाँ पर बेसिक सुवदाय जैसे हम आशा जी एनम देखते हैं और उसके बाद में फिर जो है जिनको हम CHC कहते हैं, तो वह secondary level के गौर्वर्मेंट के होस्पिटल सुए, फिर district hospitals होते हैं, जिनको हम और बड़ी जनसंख्या के लिए सरकार ने बनाया है, और district hospital के बाद में referral hospital होते हैं, जैसे कि हम बात करें कि all इंडिया इस्टिट हमारा देश का सरवोच referral hospital है, और वह एक qu वहागन ट्रांस्प्लान्स भी होते रहे ह। यह आप नहीं जोंगत्य। कराफे बहुत इंद रहुड़। कि अंशा है, में जोंगते रहे हैं, सिर्ड उपने व्ला ज मतता है, संवी होते हैं। जी बिलकुल आपने सही पहचाना ठीक है चलिए एक पॉइंट तो सही हो गया हमारा nursing homes है और जो आपने tertiary जो सेक्टर बताया है इसमें super speciality तो sir super speciality और multi speciality में क्या difference होता है एक बड़ा nursing home जिसमें बहुत सारी speciality की services हैं जैसे अगर हम बात करें गानेकोलोजी पीडियाट्रिक्स, और्थोपेडिक्स इनका अगर एक सम्मूव वहां पर उस सेकंडरी केर हॉस्पिटल में है तो उसको हम multi speciality hospital बोलेंगे super speciality का मतलब हुआ कि अगर हम पीडियाट्रिक्स या जहां पर हम angiography, angioplasty, pacemakers लगा सकते हैं और उसके अलावा और भी आगे हम जो है वह कर सकते हैं तो वह tertiary level का hospital हो गया तो ऐसी बहुत सारी specialities जिनकी tertiary care सुविदाय महा पर उपलब्द हैं उसको हम super speciality hospital कहते हैं यहां पर यह भी जानना जरूर है कि एक single super speciality hospital भी हो सकता है और एक multi super speciality hospital भी हो सकता है तो single super speciality hospital की केवल जैसे heart का महाँ पर treatment होता हो तो वो single super speciality hospital जिसे आपने cardio का बताया, heart का बताया कि हमाँ pace maker सब कुछ उपलब्द है आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं होगी कई बार क्या होता है, एक hospital में कहते हैं कि यहाँ पर यह वड़ा test अविलिबल नहीं है हम आपको दूसरे lab में लेके जा रहे हैं तो यह problem वहाँ नहीं आएगी अब clear हो गया दोस्तों हमारे साथ है गौरण पाने जी और हमारे साथ इस समय एक call भी है यह मैंने भी देख लिया है इसे के साथ सार एक message आया है कि आपने यह राहूल का message आया है पतना से ही कहते हैं कि good afternoon ma'am राहूल पतना hospitality management का कौन सा degree और skill होना चाहिए प्लीज डिटेल में बताएए पहले दोस्तों यह hospitality नहीं है hospital management है यहां आप देख लीजेगा कि hospitality management एक अलग चीज होती है तो इस समय जो हमारी call है वो finally लग चुकी है देखते हैं अजी नमस्कार आपका नाम हमें अशोव बोल रहा हूँ अशोव जी कहां से बात कर रहे हैं आप खराट्चे हाँ जी प्रिकेट के बारे में फॉल लगा यह क्रिकेट से रोलेटेट प्रोग्रम नहीं चलो रहा दोस्त वेल दोस्तों आप इस प्रोग्रम से जोड़ा सवाल पुछना चाहते हैं तो जरूर पूछिएगा जी हमारे calling number 011-234-2-1084 हमार सेकिंड calling number 011-234-22-346 हमार टोलफी नमबर 1-8-0-1-1-1-0-2-6 वाट्चाप करना चाहते हैं तो 9868107070 और इसके साथ ही मेस्टिज आया है प्रियंका वर्मा मैडम जी नमस्का मेरा सवाल है कि करियर in hospital management को जॉइन करने के लिए minimum qualification कितनी और financial help भी मिलती है क्या और future में कितना scope है private और government दोनों में रगुईंदर सिंग जी बिताते हैं सुभाश नगर न्यू डेली से हमें लिख रहे है जी बहुती अच्छा सवाल है सर मैं इस सवाल को यही रुखना चाहूंगे क्योंकि काफी बड़ा सवाल हो इस समय हो रहा है वो गाने का और है तो रगुईंदर जी आपकी सवाल का उत्तर जरूर मिलेगा गौरव जी हमारे साथ है गौरव पांड़ जी हेल्थ केर एक्सपर्ट है लेकिन गाना बेट कर रहा है सर तो म्यूजिकल ब्रेक ले ले तो चलिए दोस्तों गाना सुनते फिर आते हैं प्रोग्रम रेंवो हेल्फ लाइन में जोगी है रेंवो तो भांड़ का फॉस सेग्मेंट मैं हूं पर प्र्यांका रोकी रुको मैं ना क्योंकि औली पकड़ली सपनों की आये हैं खुशियों के पंजी खुली चुखिड की उप्कियों की अधली की ना कि दीटिटों की दो तरकर्णों के सीट ट्यू्न से भर आ है, जो मैं रहो क्यों शाय。 मन वा पंख पहला के लाइक शुफ लाइं, दुनिया पुल-पुल-पूल कर G 이미 paying बेड़े me कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो कि बेली थोड़ा स्वीट है बस थोड़ा साइड तील है psychically धिल थोड़ा स्वीट थोड़ा धीट का है धी थोड़ा थेड़ा वेड़ा थोड़ा नीट का है धी है तो अपना है भाई मनवा पंख भैला के like to fly दुनिया पुल, पुल, पुल करे की फाड़ाई मनुदा पंधु बेला के लाइस तुप्लाई दुनिया पुल, पुल, पुल करे दुनिया पुल, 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 मुलड़ाई पता का चाय, गजब का स्वाद आया नया चुनाव सुधार जोडे वोटर आईडी से आधार सुधार आईडी आदा जी हां विलकम बैक, प्रोग्राम चलर रेंबो हेल्प लाइन, रेंबो का फर्स सेगमेंट और आज हम उस कर्यर की बात करें हैं जिसमें पैसा भी है, सुकून भी है, लोगों की सीवा करने का जी हां टॉपिक है करियर इन हॉस्पितल मानेश्मेंट और इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमाँ इसा स्टूडियो में मौझूद है श्री गौरफ पांडे आप हेल्ट केर एक्सपर्ट है तो गौरफ जी जैसे कि हमने सवाल लिया था इस मुजिकल और कमर्शल ब्रेक से पहले रगविंदर सिंग जी का जो कि सुभाष नगर न्यू डेली 27 से हमें लिखते हैं कि हॉस्पितल मानेश्मेंट को जॉइन करने के लिए मिलिमम कौलिफिकेशन क्या होनी चाहिए जी आप बारवी के साथ भी बात भी ये कोर्स कर सकते हैं इसमें बैचलर ऑफ हॉस्पितल मै कर सकते हैं बहुत सारे कोर्सेज ऐसे भी हैं जो की डिस्टेंस एजुकेशन प्रोग्राम के थू चला जाते हैं पार्ट टाइम भी होते हैं सर्टिफिकेट कोर्स भी अवेलेबल हैं और यदि आप एम्भी हॉस्पितल मैनेश्मेंट कर चुके हैं तो उसके बाद आप एम आप एक जनरल एम्भी अ करके भी आप अश्पितल मैनेश्मेंट लाइन में आ सकते हैं और हास्पिटल मैनेश्मेंट में जो मिया जाता है जिसको हम यह है उसको करने के बाद में आपको ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि उसके अंदर पूरी की पूरी प्रैक्टिकल च केर इन इंडिया, how health system evolved, कैसे निकला health economics के बारे में, hospital planning के बारे में, health के जो और other aspects हैं, उनके बारे में हमें पढ़ाया जाता है, जिससे की आपको hospital management करने में बहुत ही आसानी होती है, जिसको अगर हम कहें तो HR भी पढ़ाया जाता है, hospital management से related, hospital management से related, finance भी पढ़ाया जाता है उसमें, तो hospital manager के कई रोल होते हैं, उसको एक hospital में डॉक्टरों को भी समालना पड़ता है, employees को भी समालना पड़ता है, as a HR भी उसको काम करना पड़ता है, as a law भी उसको पता होना चाहिए, कि hospital में कौन कौन से law है, तो वो सारी चीजे, specifically जो hospital से related है, वो MBA HA में पढ़ाया जाती है, जनरल MBA में केवल management के बारे में बताया जाता है, जिसमें की इतनी डीप में चीजे नहीं पढ़ाया जाती, तो obviously जिसने MBA HA किया है, उसको एक added advantage होगा, उसको चीजे ज्यादा अच्छी समझ आएंगी, उसको ज्यादा चीजे अच्छी पकड में आएंगी और उसकी ग्रोगत और तरक्की वो उतनी तेजी से होगी, hospital management में ही अगर रहना चाहते हैं, तो master's in hospital management में थोड़ा बेटर हम कह सकते हैं, जी, hospital management में रहने के लिए सबसे अच्छा course है, सबसे अच्छा course वही है, okay, sir, जैसे कि इन्होंने यह भी काया कि, और financial help भी मिलती है क्या? जी, बहुत ही अच्छा सवाल है, हिंदुस्तान में अगर हम देखें तो हमें 2034 तक जो research होई है, उसमें बताया गया है, कि हमें 35 लाग beds की और जरूरत होगी, और अभी सरकार भी 3000-5000 नए hospital खोलने की छोटे इस तर से लेकर के बड़े इस तर तक बात कर रही है, और ऐसे में और हमने corona में बीमारी में देखा कि हिंदुस्तान नई विश्व में भी जो सबसे important sector वो रहा जो healthcare ही sector रहा, ऐसे में रोजगार की प्रबल सम्मावनाए हैं और अगर हम salary की बात करें तो starting हमें जो है वो 30-40,000 रुपए की job हमें आसानी से मिल जाती है, MBA hospital management करने के बाद में जो की हम अपनी growth में as a CEO और बहुत ही उच लेवल तक भी जा सकते हैं और बहुत ही अच्छा एक career path है, एक growth path बहुत ही अच्छा है इसका और इनका तीसरा सवाल है कि in future scope कितना है private और government दोनों में जी, यदि मैं बात करूँ government की तो government जितने भी अब government के hospital हैं उसमें जितने भी बड़े hospital हैं इवन एम्स में भी hospital management के administrators आपको मिल जाएंगे और जो government के बहुत सारे states हैं, जिसमें कि अब जो state के government district hospitals हैं उसमें वो हर एक hospital में hospital manager जिसने MBA hospital management किया है उसको रखना start कर दिया है तो government में भी बहुत अच्छी सम्मावनाय हैं और निजी अस्पतालों में तो आप देखी रहे हैं कि किस तरह से जो है वो hospital management के लोगों को placement वहीं से campus से ही उनको ले लिया ज जी आपका नाम मैं गुर्विंदर सिंग जी और कैसे हैं आप सवाल बताएए अपना सवाल मेरा यह है डॉक्टर साम ने तो बहुत बढ़िया डिटेल में बता दिया है जी दिन लोगों में सेवा भाव है लेकिन ज़्यादा पड़े लिखे नहीं है आठभी नहीं दूसे हैं वो अपना contribution कैसे कर सकते जी बहुत अच्छा सवाल है आपका अगर आपके अंदर सिवा भाव है और आप ज़्यादा पड़े लिखे नहीं है तो भी आप छोटे लेवल से जैसे मैंने बताया कि प्राइमरी हेल्थ केर होस्पिटल से हैं जो प्राइमरी लेवल के होस्पिटल हैं वहां से आप आप जो चीज आपके सामने आए अगर आपको देखे कि कहीं पर सिक मरीज है तो आपको तुरंत ही डिसीजन लेना है तो बहुत ही चैलेंजिंग फील लाई है और आप जैसे जैसे चीजों को सीखेंगे और जैसे जैसे जितनी हॉस्पिटल की चीज़ें जो मैंने बताई क इसके डिफरेंट आसपेक्ट्स होते हैं इनको जितनी जितनी जल्दी आप अपने अंदर ग्रैब करेंगे इसको पकड़ेंगे आपकी उन्नती उतनी तेजी से होगी तो अगर हम बात करें कि पेशेंट केर मैनेजर या पेशेंट केर हैंडल करने से उसमें बहुत जादा कर सकते हैं सपोर्ट असिस्टेंट की तरह से और दीरे दीरे हम चीजों को सीखते हुए और हमारे साथ में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत ही बेसिक से स्टार्ट किया जो जादा कम पढ़े लिखे थे बट उन्होंने हॉस्पिटल के अंदर बहुत सारी तरह है और आप चीजों को बड़ी आसानी से सीख सकते हैं एक प्रेक्टिकल ग्राउंड आपके पास में और आप जैसे जैसे सीखते जाएंगे आपका अनवः बढ़ता जाएगा और आपकी चीजों में पकड़ बढ़ती जाएगी और आपकी उतनी ही वेल्यू बढ़ती की पोस्ट ग्राजुएशन की पर कहीं पर आपकी जादा हो जाती तो क्या कोई एज लिमिट है कोई 45 55 की बाद सोचना चाहता है नहीं इसमें बहुत ही अच्छी बात यह है कि इस करियर में एज लिमिट नहीं है क्योंकि इसमें आपको अगुरविंदर जी आपका सवाल पू करते हैं तो अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी उमर जादा भी हो गई है तो सीनियर सिट्जिन का क्वाडिनेटर हो सकता है दूसरी बात है कि हम सोचल वर्कर का अगर आप सरकार सरकारी स्पतालों में भी जाएंगे तो वहां पर आपको एक पी आरो या सोशल वर्कर का ढूल है तो उन सारी सवालों का जवाब देने के लिए हमें बहुत सारे ऐसे लोगों की जरूरत होती है जो कि उनकी कांसिलिंग कर पाएं तो ऐसे में उनकी एज लिमिट की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि अगर यदि वो सस्त हैं कुर्सी पे बैठ सकते हैं और बैठ करक hanselle एकेला कोई रहता है उसके लिए उसके लीए कोई अटेंडेंट चाहिए होता है या पर उन्हें कोई कॉई काशल करने केलिए तो सार उसमें क्या वह वाल्ट्री करेंगा उसको पेमेंट मिलेगी या पैसे तोड़ा सा काम करने के लिए भी जी इसमें दोने तरह टरह की व करना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है और एज लिमिट ऐसा नहीं है जी मोर और लेस गवर्मेंट की तो जो अपनी गाइडलाइन से उसको तो गवर्मेंट की जो गवर्मेंट जॉब मेंगर अप्लाय करेंगे वहां हॉस्पलोस में तो उसका प्रॉपर कंडिशन होता है ट क्वेल्थ में मिर्म परसंटेज 50% होना चाहिए उनका क्योंकि इसी भी स्ट्रीम से आप हॉस्पिटल मेरेंगमेंट कर सकते हैं लेकिन कोछ एक इंस्टिटूट है जैसे ऑल इंडिया इंस्टिटूट की अगर हम बात करें तो उसमें केवल हॉस्पिटल मेनेजमेंट करने इसा नहीं है उसमें बहुत सारे इंस्टिटूट्स हैं जहां पर आप अगर डॉक्टर नहीं है या नॉन क्लीनिकल यह साथ में अगर आपने बीडियस किया है या आपने फिजियो थरैपी की है और उसके बाद में आप अंबिया हॉस्पिटल मेनेजमेंट करना चाहते हैं क्योंकि यह इस तरह से ग्रो हो रहा है और आने वाली जो समय है उसमें हॉस्पिटल और हेल्थ केर इंडिस्ट्री हम जानते हैं आज की डेट में 4 trillion है जो की 8.4 trillion की तरफ बढ़ रही है तो बहुत ही संभावना हैं इस फील में और ऐसा नहीं है कि आप हॉस्पिटल मेनेज करके गवर्मेंट की विभिन हेल्थ रिलेटेड जो योजनाए हैं जैसे अगर हम बात करें कि मात्रित व शिशुदर या अगर किसी की हम न्यूट्रीशन का असेस्मेंट करना है तो गवर्मेंट के बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट चलते हैं जिसमें की उनको इन्वाल किया है कि मैं हॉस्टल मैनेजमेंट की ही बात करा हूं इस सवाल पर हम जरूर रहेंगे लेकिन इस मुझिकल और कमर्शल ब्रेक से युनो हमें लेना जरूरी इसके बात करें कि बहुत ही बड़ा टॉपिक है वाइट टॉपिक है तो हम अच्छी तरह युनो गवर करेंगे कोzenष़ बात करेंगे में था खिम्यदा और को ऑफिक थीनुन संवर्त गुटे को हमें दिली में कोई पटना एम को इंप लिद्याना में कोई चण्डी गरम एको श्युम्ला में कोई लदाक में हमें हाप जगा से सुना जा रहा है ड्य थ्टेज के माथिम से आप में आप क गाना लगा दें सर चलिए हम अपनी आवास को विराम देते हैं सुनते हैं अरजीत सिंग को मुझे को इतना बता है कोई कैसे तुझे से दिल ना लगा है कोई रब्बा ने तुझे को बनाने में कर दी है हुसन की हालिती जोरियां काजल की सियाही से लिखी है तुने जाने कितनों की लव स्टोरियां के सर या तेरा इश्क है पियार रंग जाओं जो मैं हाथ लगाओं दिन बीते सारा तेरी फिक्र में के सर या तेरा इश्क है पियार रंग जाओं जो मैं हाथ लगाओं दिन बीते सारा तेरी फिक्र में रहने सारी तेरी खैर मनाओं पिम्चल तेरी ऊफ़ां बेल था तेरी खैर फिक्क वो जाओं जो मैं जो प्यूँ ख़रो रहने जड़के मौसम में भी रंगी चनारों जैसी, जनके सन नाटों में तू बिना के तारों जैसी सदियों से भी लंबी ये मन किया मावसे हैं, और तू भुल जड़ियों बाले त्यों हारों जैसी चन्डा भी दिवाना है तेरा जलती है तुझे से सारी चकोरियां काजल की सियाही से लिखी ही है तूने जाने कितनों की लव स्थोरियां के सरिया तेरा इश्क है प्यार रंग जाओं जो मैं हाथ लगाओं तिन भी ते सारा तेरी फिक्र में रहन सारी तेरी खैर मना हूं के सरिया तेरा इश्क है प्यार रंग जाओं जो मैं हाथ लगाओं दिन भी ते सारा तेरी फिक्र में रहन सारी तेरी खैर मना हूं के सरिया तेरा इश्क है प्यार इश्क है प्यार इश्क है प्यार के सरिया तेरा इश्क आपिया रंग जाओं जो मैं थाथ लगाओं चेक चेक, हेलो चेक, अरे चेक किया क्या, तुने चेक किया क्या, क्यूंकि दोस्त लोग आसान है जान्च HIV की, ना जन्जट ना परेशानी, बिलेगी तुरंद पूरी स्टेटस की जानकारी, चानकारी हा, रहोगे तुम हमेशा ठी, डॉक्टर रोड तुम्मारे बीच की बा जाने का, तुम मुफ्त में जाच कराने का ना रे, चेक, चेक, हेलो चेक, अरे अपना HIV स्टेटस चेक किया क्या, अधिक जानकारी के लिए डायल करें, टोल-फ्री हेल्पलाई नंबर 1097, हरियाना स्टेट एड्स कंट्रोल सुसाइटी, पंचकुला द्वारा, जनहित में जारी. सकते हैं, कैसे कुछी उडान ले सकते हैं, और इस टॉपे पर बातचीत करने के लिए, आप हेल्थ केर एक्सपर्ट है, और सर मैं आप से जानना चाहूंगी, जैसे कि हमसे पहले राहूल ने पूछा था सवाल, कि राहूल ने पटना से हमें पूछा था, कि हॉस्पिटालि में पूछा था रूट में तो इस स्कतर में तो रूडा सा बताइएगा इस वारे में जी बिल कुल, जैसे हम देखते हैं होटलों में रूम ने होते हैं, गेस्ट की सेवा करते हैं, घस्ट रूपते हैं उसमें सारी सुविधाये जो होती है, उसी तरह से जब मरीज आता है तो अल्यडी बहुत दुखी होता है तो बहुत किस्ट होते है। और उसके जो अटेंटन होते हैं। उसके जब जब भरती होता है उसके जो रूम में जो सुविधाया है। यदि हम उनको उस लेवल की प्रवाइड कर पाएं और बहुत ही सेवा भाव से दे पाएं तो हमारे अच्छा कान होता है ऐसे हसे हॉस्पिटेलिटी मैनेजमेंट में होटल में रहे हैं जिनों नहीं जो कोजा रखा है खाएक एपीयोगी shout क्योंकि उनको उनके अंदर भालएडी पेशेंस होता है और जो मरीज है वह उससे संवेदनाओं को शमझने को वह वो उनके अंदर अल्रेडी भरा होता है क्योंकि वो होटेल इंडस्ट्री से गैस्ट को उस तरह से ही ट्रीट करते रहते हैं, तो ऐसे में हम लोग हाउस्पिपिंग से लेकर के रूम सर्विस से लेकर के जितनी हॉस्पिटल की साफ सफाई है या कैटरिंग है, खाने को कैसे और किस तरह से गरम खाना अच्छा खाना उन तक पहुत सकता है, इस पर जोर देने के लिए हम लोग बहुत बार हॉस्पिटल में हॉस्पिटलिटी मेनेजमेंट के अनुभव के लोग भी रखते हैं सर जैसे कि अपने भी बात की, कि हाउस्पिपिंग स्टाफ की बात किया, जो आपको खाना दे रहे हैं, सर जो कोविट में जब आपकी फैमिली एलाओ नहीं थी, पेशेंट अकीला ही था, तो उस समें यह जो हास्पिटलिटी आपने बात की, कि हाउस्पिपिंग जो खाना से बात करें, आपको प्यास से खिलारे है, आपकी मम्य के साथ नहीं, आपके फादर आपके साथ नहीं, आपके अकेले हैं, तो यह ही आपके लिए फैमिली होती, तो यह तो पेस wij नहीं होना और एक अपना पन इमोशनल बांड कनेक्ट करना पेशिंट के साथ बहुत जादा जरूरी हो जाता है आप मशीन नहीं होते हैं आपके अंदर जजबात होते हैं मुझे ऐसा लगता है यह बहुत जादा जरूरी है असर इसमें एक सवाल आया है कि ओके प्रोग्राम अच्छा लग रहा है रेनु का पहान वेस्ट बिंगॉल से हमें लिखती है थैंक यू सो मच माम इसे के साथ गौरव जी की जानकारी दीवी जानकारी से मेरा करियर बन जाएगा मान भी लिखती है देरादून से बहुत अच्छी बात है और इसे के साथ यह सवाल है अपने जो लोग है उनकी सेवा करने चाहिए अगर किसी कारण वश आप बहा जाना चाहते है अपनी सर्विसेज देना चाहते है तो क्या यही कोस्ट करके आपको अच्छी जॉब के जो अपोर्चुनिटीज है वो मिल सकती है अच्छे वेन्यूस मिल सकते हैं इस सेक्टर में जी बिल्कुल बहुत ही अच्छा सवाल है आपका यह अपने गर इंडिया में हम जो बात करें तो हॉस्पिटल मेनेजमेंट के साथ साथ में हिल्थ मेनेजमेंट भी इसका एक इंटिग्रल पार्ट है और विश्व की बहुत सारी युनिवर्सिटीज हैं जो की मास्टर्स इन पब्लिक हेल्थ कराती हैं MPH तो आप MHA करने के बाद में या BHA बैचलर करने के बाद में आप आगे MPH भी कर सकते हैं Master's in Public Health यदि आपके पास कोई डॉक्टर की डिग्री है या अलाइड और कोई भी Medical से Related आपने कोर्स किया है तो भी आप MPH कर सकते हैं और MPH करने के बाद में आपको बहुत सारी विश्व में विविन देशों में काम करने की संभावनाएं बहुत ही खुल जाती हैं उसके साथ ही अगर हम बात करें तो हमने पिछली बार बात की थी Medical Tourism की तो हिंदुस्तान में भी बहुत सारे होस्पिटल ऐसे हैं आपका आना जाना लगे रहेगा और अगर वह वह हॉस्पिटल अपना उस कंट्री में कोई भी ब्रांच खोलता है तो आप वहां के मैनेजर वनके भी जा सकते हैं और वहां पर आप सारी चीजे मैनेज कर सकते हैं यह एक इसका आस्पेक्ट है और दूसरा आस्पेक्ट है कि यदि आप MHA करने के बाद भी बहुत सारी कंट्री ऐसी है जो आप उनकी अगर जो भी टौफेल वगरा है आप उसको क्लियर करें और अगर आपके कुर्स में उनको आपकी रैंकिंग सही मिलती है नंबर सही मिलत इंडास्ट्री में अपना कर्ये बुनाना चाहते हैं तो क्या बन सकता है करियर जी बिलकुल बन सकता है यह डिपेंड करता है कि आपने पीछे क्या किया है यदि आपने नहीं भी हॉस्पिटल मेनेजमेंट का कोई कोर्स किया है और आप 45-50 येर्स की एज में है तो मैंने जैसा बताया क्योंकि हॉस्पिटल के अंदर सिवा भाव की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है यदि आपका इंकलिनेशन वो ठीक है और आपकी सेहट ठीक है क्योंकि बहुत ही चैलेंजिंग फील्ड ये इसमें हम जान के साथ जो है वो डिल करते हैं हुमन लाइफ के साथ हम डिल करते हैं मशीन नहीं है हमारे पास और उस हुमन के अंदर सम्वेदनाए होती है तो हर पल उसकी सम्वेदनाओं को समझना उसको पकड़ना और उसके हिसाब से रिस्पॉंस करना यदि आप यह ले सकते हैं और आपके अंदर चैलेंज मैनेजमेंट अगर आपको आता अगर आपने अपने करीर अपना बनाया फॉटिफोव फिफिटी यह तक या शुरू में भी आपने अचार में कुछ किया है आप उसके बाद में हॉस्पिटल मैनेजमेंट का कोई सर्टिफिकेट को और स्टिप्लोमा कोर्स भी कर लेते हैं जिसमें कि आपको पता हो कि कितनी उती हैं नर्से seguir को कैसे higher करते हैं तो आप hospital के HR में लग सकते हैं अगर आपने finances में किया है तो hospital के अंदर पूरा चो finance department होता है आप ने काम कर सकते हैं बिना MHA किये भी आप ऑस पिटल के मिलावन काम कर सकते हैं विना को फिट्रांज कि अगर आप तो आप उस दिपार्टमेंट में काम कर सकते हैं तो बहुत सारी सम्मावनाएं हैं जो की आप अपना करियर बना सकते हैं कि आपने कहा की ब्रैंडिंग में है और आप जो पर फाइल में आप आप गार सक्योटी गार्ड है इन सब को भी पलीड कर सकते हैं आप हर अपर अक डिपार्टमेंट होता है था कोई देपार्टमेंट होता है सर मैं इस्ता सर जाना चाहती हो कि जैसे कौई नर्सिज था था तो इसको जो हैड होता है तो क्या वो नॉन क्लिनिकल स्टाफ हो सकता है एवेंचुली नॉट नहीं ऐसा नहीं है क्योंकि चीफ नर्सिंग ऑफिसर या डारेक्टर नर्सिंग सर्विसेज को नर्स होना बहुत ही जरूरीत है यह एक रिकुर्मेंट है कायट अगर अगर हम बात कर एंकि तो डीन डीन और डारेक्टरेच्टर झाया हुट इसके लिए अपको ननlaור आपकेज ऑन सब्सक्तकर स्टाफ हैं अगर हम बात करें दीन की तो दीन भी Medical Administration और दीन Administration So, Dean Medical Administration Has to be a doctor, वो doctor होना जरूर दी है यदि हम Dean प्रबंधन की बात करें Administration तो वो Non Clinical MHA भी हो सकता है ऐसी तरह से अगर हम Director की बात करें तो दो तरह की Director होते हैं जिनको हम Director Clinical Services या Medical Director बोलते हैं और दूसरा होता है Director Administration या Operations Director या Chief Operating Officer जिसको हम बोलते हैं तो वो वो एक Non Clinical MHA भी हो सकता है Okay, Sir, जैसे कि अपने ब्रांडने की बात की तो Hospital Management में क्या Creative Wing भी आता है आज की टाइम बे जी यदि हम बड़े हस्पतालों की बात करें तो यह बहुत ही फोकस्ड एरिया है जैसे जैसे डिजिटल क्रांटी हो रही है और लोगों का रुजान जो है वो मुबाइल और इंटरनेट की तरफ बढ़ रहा है ऐसे में जो ब्रैंडिंग और डिजिटल यह है इस तरह का हम अपने हस्पतालों में लोग रखते हैं जो की हमारे इंसल मतमींस डिजाइनर्स भी होते हैं जिन्होंने ग्राफिक डिजाइनिंग का कॉर्स किया उनको भी फुल टाइम जॉब हास्पिटल में मिलता है तो इंटरस्टिंग तो यह बहुत ही वाइड है और तभी नहीं कहरें मल्टी बिलियन डॉर इंडर्स्री बन चुकी है तो दोस्तों प्रोगाम शाल रेंवो हैल फ्लाइन और इसके साथ एक अप्रिसेशन हमें आ रहा है तो इसके साथ यूनों वसके बाद हम गाना लगाएंगे मार्वल इस प्रियंका मैं वेरी नाइस शो एंट्रैक्स बहुत ही ब्यूटिफुल है अच्छी लग रहे हैं अच्छी लग रहे हैं शर्मा असिनापुर मेरा ट्यूपी सी लगती थैंक्यू सो मच अंशी हमें अप्रिशेट करने के लिए गाना लगा दे अभी हो जी तो चलिए तो हम सिल्क रूट को सुनते हैं दूबा डूबा रहता हूं ऐसे दूबा टॉपिक चल रहा है कॉर्य इन हॉस्पितल मेरेजमेंट हमारे साथ है गौरफ पांडे जी आप हेल्थ केर एक्सपर्ट है मैं हूप रियांका वर्मा फिल्हाल ये गाना और फिर होगा हमारा आना दूबा डूबा रहता हूं आखों में तेरी दीवाना बन गया हूं चाहत में तेरी दूबा डूबा रहता हूं आखों में तेरी दीवाना बन गया हूं मैं चाहत में तेरी अपने गुजर्टे नहीं राधी कटती नहीं तस्वीर से बातन मंती रही हो आजा कोई जाने ना पहचाने ना ये हुआ कैसे कुछ जाने ना पहचाने ना ये हुआ कैसे दूबा डूबा रहता हूं आखों में तेरी कुछ जाने ना ये हुआ कैसे तुम जो मिल गए दिये जल गए मेरे खाबों में बन जाओ तुम मेरे हमसफर तुम जो मिल गए दिये जल गए मेरे खाबों में बन जाओ तुम मेरे हमसफर बेवफा, सुन्धों बेवफा, बेवफा ना जा डूब डूब रहता हूँ आखों में तेरी, दीवाना बन गया हूँ मैं जाहत में तेरी बेवफा डूब डूब रहता हूँ आखों में तेरी, दीवाना बन गया हूँ मैं जाहत में तेरी अब बुजर्दे नहीं, रादी घटती नहीं तेरी तस्वीर से बन गया हूँ हूँ आखों में तेरी, दीवाना बन गया हूँ आखों में तेरी, दीवाना बन गया हूँ तो दोस्तों आपको अपने करियर में डूबना है जी हाँ का करियर में लेनी है उची औरान तो करियर को सवानना होगा हमारे साथ हैं गौरब पांडे जी, हूई जाते जाते हैं हमारे दोस्तों को क्या कहना चाहेंगे जी, प्रोग्राम सुनने के लिए बहुत ही बहुत धन्यवाद और मैं कहना चाहूँगा कि प्रोफेशनल डिग्रीज तो हॉस्पिटल मेनेजमेंट में आप मैंने बताई दी हैं इसके साथ में आपको कम्मिनिकेशन स्किल्स पर बहुत धान देना है अगर आपको रहना है इस फील्ड में तो आपका वर्बल एस वेल एस नॉन वर्बल दोनों कम्मिनिकेशन बहुत अच्छा होना चाहिए आपको बॉड़ी लेंग्विज की वह जो आर्ट है वह भी तो ऐसे में कहीं हम जो बोल रहे हैं क्या वो हमारी लेंग्विज से भी समझ पा रहे हैं उसको हमें सिखाना बहुत जरूर। दूसरी चीज है कि हमें स्ट्रेस हैंडलिंग करना आना चाहिए कि हमें इतने तनाव पूर्ण महाल में हॉस्पिटल में काम करते हुए हमें इक इमोशनल जो है आर्ट को सीखना इमोशनल काउंसलिंग लेनी या उस आर्ट को सीखना बहुत ही जरूरी है तीसरा है अगर हम स्ट्रेजिक डिसीजन्स को लेने के लिए आर्ट को अगर हम उसको सीखते हैं तो यह हमारे करियर में एक एड़ेड एड़ांटेज रहेगा कि आप उतनी जल्दी हॉस्पिटल मैनेजमेंट में तरक्की कर पाएंगे क्योंकि क्रूशियल मुवमेंट्स पे आपको किस तरह से डिसीजन लेना है वो एक आर्ट है वो आपको आना चाहिए तो आप केस स्टडीज होती हैं उनको आप देखें सीखें और अपना करियर भ किस तरह से तो इसे एफेक्ट ना उसके लिए हीलिंग लेना खुद की लिए भी कितना जरूरी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने बताया थैंक यू सू मच सर हॉस्पिटल मैनेश्मेंट में दोस्तों आप सब के लिए करियर से जुड़े बहुत से अफसर हैं तो निरास्ते ढूंड सकते हैं और मन्जिल तक बहुत सकते हैं कुछ उची उडान मैं कहूंगी करियर में एक खुबसरत परवाज आप ले सकते हैं और आम शूर आपकी वैल्यूबल इंफरमेशन काफी जादा यूनों हेल्फुल रहेगी हमारे दोस्तों के सार तो थैंकि सो म को हूंगसख कर दोस्तों यूनि यूम जो गतैं लोस्तों, सकते हργा सकते हैं